जब श्रीकृष्ण ने अपनी सबसे अमीर पत्नी सत्यभामा का तोड़ा घमंड, रुक्मिणी ने मारी बाजी। सत्यभामा कृष्ण की दूसरी पत्नी थीं। वो एक बहुत ही घमंडी स्त्री थीं। उनका मानना था कि वो सबसे सुंदर और सबसे धनी हैं क्योंकि उनके पिता एक बहुत ही धनवान व्यक्ति थे। सत्यभामा के पास अपार रत्न, आभूषण और संपत्ति थी जिसका उन्हें काफी घमंड था। एक बार कृष्ण के जन्मदिवस पर सत्यभामा ने सोचा कि वो सबको दिखाएंगी कि वो कृष्ण को कितना प्यार करती हैं। इसके लिए उन्होंने तय किया कि वो कृष्ण के वजन जितना सोना शहर के लोगों में बांटेगी। इस प्रथा को तुलाभार कहते हैं। ऐसा आज भी कई मंदिरों में किया जाता है, जहां लोग एक बड़ी तराजू पर अपने वजन के बराबर का मक्खन, घी, अनाज या कुछ चीजें तौलकर लोगों में बांटते हैं। डॉट सभा में सत्यभामा ने तुलाभार की व्यवस्था की। हर कोई बहुत प्रभावित हुआ, पर कृष्ण पर इसका कोई असर नहीं हुआ। वे जाकर तराजू के एक पलड़े पर जाकर बैठ गए। सत्यभामा जानती थीं कि उनका वजन कितना है और इसलिए उन्होंने उतना सोना तैयार रखा था, पर जब उन्होंने सारा सोना दूसरे पलड़े पर रख दिया तो कृष्ण का पलड़ा हिला तक नहीं। ऐसा ही कुछ तब भी हुआ था जब कृष्ण एक शिशु थे। एक राक्षस आकर उन्हें ले जाने लगा। तब कृष्ण ने अपना वजन इतना बढ़ा लिया कि राक्षस उनके वजन को सहन नहीं कर सका और गिर पड़ा। फिर कृष्ण ने उसके ऊपर बैठकर उसे मार डाला था। इस घटना में भी कृष्ण अपना वजन बढ़ाकर तराजू पर बैठ गए। सत्यभामा ने उनके वजन के बराबर सोना दूसरे पलड़े पर रख दिया। तब तक शहर के सभी लोग ये घटना देखने के लिए वहां पहुंच गए। जब कृष्ण का पलड़ा नहीं हिला तो सत्यभामा ने अपने नौकरों से वो सभी गहने मंगवाए जो उनके पास थे। डॉट एक के बाद एक वो गहने तराजू पर रखती गईं। वो सोच रही थी कि पलड़ा भारी हो जाएगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने उस पर सब कुछ रख दिया पर पलड़ा जरा भी नहीं हिला। वो रोने लगी क्योंकि ये सब उनके लिए बहुत शर्मिंदगी भरा था। सारा शहर देख रहा था कि उनके पास कृष्ण के वजन बराबर भी सोना नहीं है और वो हमेशा अपनी संपत्ति को लेकर इतना घमंड करती थीं। सत्यभामा को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। इसके बाद सत्यभामा ने रुक्मिणी की तरफ देखा जिनसे वो हमेशा जलती थीं। उन्होंने रुक्मिणी से पूछा, अब मैं क्या करूं क्योंकि ये बात सिर्फ मेरे लिए ही नहीं, आपके और हम सब के लिए भी शर्मिंदगी भरी है। तब रुक्मिणी बाहर गईं और तुलसी के पौधे से तीन पत्ते उठा लाईं। जैसे ही तुलसी के पत्ते उन्होंने तराजू के दूसरे पलड़े पर रखे, कृष्ण का पलड़ा तुरंत ही ऊपर आ गया। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।